नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हिंदी शिक्षण शास्त्र जो कि CTET 2022 जो कि दिसंबर और जनवरी में होने वाला है, उसके लिए यह वीडियो आपके सामने आ रहा है। आगे भी ये वीडियोस आएंगे। प्लीज़ इस वीडियोस को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए ताकि आपके लिए आगे वीडियो बनते रहें। इससे हमको मोटिवेशन मिलता है, प्रेरणा मिलती है कि हम आपके लिए वीडियो बनाएं। इसमें मेहनत लगता है दोस्तों, समय भी लगता है। तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम में शेयर कीजिए दोस्तों। शुरू से 2019 के पहले से ही आप लोगों के लिए वीडियो लगातार आ रहे हैं, तो अभी भी सपोर्ट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ लाइए। तो यहाँ पे देखिए, पहले भी पिछला वीडियो में बताया हूँ कि 30 अंक के जो प्रश्न हैं हिंदी से पूछे जाते हैं, जिसमें 15 अंक के प्रश्न हिंदी शिक्षण शास्त्र के होते हैं। उसी से रिलेटेड ये पूरा वीडियो है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या प्रश्न है आज के वीडियो में। प्रश्न 107, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त कौन सी संसाधन सामग्री सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? कविता पाठ, आयु अनुरूप साहित्य, समाचार पत्र, रेडियो नाटक। तो ये शिक्षण, हिंदी शिक्षण शास्त्र से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखें और उत्तर क्या है उसको भी ध्यान से सुनें। तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन बी। तो क्या लिखा है बी में? आयु अनुरूप साहित्य। तो आयु अनुरूप साहित्य प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। आयु के अनुरूप साहित्य व्यक्ति को न सिर्फ आकर्षित करता है बल्कि सीखने में भी सरलता महसूस करता है। गणित, विज्ञान आदि विषयों की कक्षाओं में भी बच्चे भाषा सीखते हैं। यह विचार पूर्णतः सत्य है, आंशिक रूप से सत्य है, निराधार है, पूर्णतः सत्य है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, पूर्णतः सत्य है, क्योंकि विषयों से संबंधित तकनीकी शब्दों का प्रयोग विषय के अंतर्गत प्रयोग होने वाली भाषाओं से ही सीखा जा सकता है। प्रश्न 109, उच्च प्राथमिक स्तर पर पाठ्य पुस्तकों में हिंदीतर भाषा को ही जगह मिलनी चाहिए ताकि बच्चे हिंदीतर भाषी साहित्यकारों से परिचित हो सकें, सामाजिक संस्कृति से परिचित हो सकें, यह सभी भाषा की विभिन्न रंगतों से परिचित हो सकें। ऑप्शन सी में यह सभी लिखा है, जो कि ए बी डी तीनों के लिए यह सभी लिखा हुआ है, तो उसको सी में दे दिया है। सामान्यतः डी ऑप्शन में रहता है तो उससे कंफ्यूजन ना हो। यह सभी मतलब ए बी डी तीनों आ जा रहा है, तो कौन सा यहाँ पे सही आंसर होना चाहिए हमें बताना है। तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी सही है, यह सभी। तो यहाँ पे ये भी आ जाएगा, ये भी आ जाएगा और ये भी आ जाएगा।
प्रश्न 110, बच्चे भाषा तब बेहतर तरीके से सीखते हैं जब भाषा का समृद्ध परिवेश हो, सरल साहित्य का चयन हो, परीक्षाओं का आयोजन हो, अनेक पाठ्य पुस्तकें हों। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होना चाहिए? तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो है भाषा का समृद्ध परिवेश हो, वातावरण हो, माहौल हो। उपर्युक्त कथन के विषय में ये पूर्णतः सत्य है कि भाषा का समृद्ध परिवेश बच्चों को बेहतर तरीके से भाषा सीखने में सहायक होता है, क्योंकि जिस भाषा का प्रयोग परिवेश यानी कि वातावरण द्वारा किया जा रहा होगा बच्चा स्वतः ही सीख जाएगा। प्रश्न 111, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा आकलन की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। जांच सूची, साक्षात्कार सूची, लिखित परीक्षा, अवलोकन। तो यहाँ पे सही आंसर क्या है? यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन डी, अवलोकन। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा आकलन की दृष्टि से अवलोकन सबसे महत्वपूर्ण है, जिसके अंतर्गत जांच सूची, साक्षात्कार सूची एवं लिखित परीक्षा तीनों स्थितियां आती हैं। साक्षात्कार व्यक्ति के बाह्यता उसकी मौखिक प्रतिभा को दर्शाता है। प्रश्न 112, द्वितीय भाषा की पाठ्यचर्या का एक लक्ष्य है प्राकृतिक भाषा ज्ञान में अर्जित दक्षता के अनुरूप खाली स्थान दक्षता प्राप्त करना। खाली स्थान में क्या आएगा? सर्वोच्च, आवश्यक, बुनियादी, उच्च। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बुनियादी। यहाँ पे खाली स्थान में कौन सा आएगा? बुनियादी। प्रश्न 113, भाषा की विभिन्न कौशलों को खाली स्थान रूप में पढ़ाने की अनुशंसा की जाती है। खाली स्थान में क्या आएगा यहाँ पर? एकीकृत, उच्च, निम्न, क्रमिक। तो यहाँ पे सही आंसर जो है वो है एकीकृत। प्रश्न 114, व्याकरण शिक्षण की कौन सी विधि अपेक्षाकृत प्रभावी है? निगमन विधि, सूत्र विधि, पाठ्यपुस्तक विधि, आगमन विधि। तो यहाँ पे सही आंसर क्या है? यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन डी, आगमन विधि। व्याकरण के शिक्षण की आगमन विधि ज्यादा प्रभावी है क्योंकि इसके द्वारा वाक्यों, शब्दों व पदों का निरीक्षण तथा विश्लेषण सामान्य नियमों तथा सिद्धांतों के द्वारा किया जाता है। प्रश्न 115, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्य पुस्तक में रक्त और हमारा शरीर पाठ शामिल करने का विचार खाली स्थान से जुड़ा है। खाली स्थान में क्या आएगा यहाँ पर? संपूर्ण पाठ्यचर्या में भाषा, हिंदी भाषा की विभिन्न रंगतों, विज्ञान संबंधित शब्दावली, विषयों की विभिन्न भाषाओं। तो यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन बी, हिंदी भाषा की विभिन्न रंगतों। प्रश्न 116, त्रिभाषा फार्मूला भारत की खाली स्थान की चुनौतियों और खाली स्थान को संबोधित करने का एक प्रयास है। दो खाली स्थान है, उसमें क्रमशः क्या आएगा ये बताना है। समस्याओं, अवसरों, भाषा स्थिति, संस्कृति, भाषा स्थिति, अवसरों, संस्कृति, समाधानों। तो राइट आंसर क्या होगा ये हमें बताना है। तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, भाषा स्थिति पहले खाली स्थान में और अवसरों दूसरे खाली स्थान में।
प्रश्न 117, लिखने की क्षमता का विकास बोलने, सुनने और पढ़ने की क्षमता की संगति में होना चाहिए। यह विचार पूर्णतः सत्य है, आंशिक रूप से सत्य है, पूर्णतः निराधार है, पूर्णतः सत्य है। तो यहाँ पे क्या आंसर होना चाहिए? सही आंसर होगा यहाँ पे पूर्णतः सत्य है। लिखने की क्षमता का विकास बोलने, सुनने तथा पढ़ने की क्षमता की संगति में होना चाहिए, क्योंकि ये उसी तरह के परिवेश का निर्माण करते हैं जिनमें इन क्षमताओं को विकसित किया जा सकता है। प्रश्न 118, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का उद्देश्य है भाषा की बारीकी और सौंदर्य बोध को सही रूप में समझना, दूसरों के अनुभवों से जुड़कर सवालों के जवाब देना, निजी अनुभवों को केवल लिखकर अभिव्यक्त करना, प्रश्नोत्तरी भाषण अंत्याक्षरी का मात्र आयोजन करना। यहाँ पे सही आंसर क्या होना चाहिए? सही आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन है भाषा की बारीकी और सौंदर्य बोध को सही रूप में समझना। उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का उद्देश्य भाषा की बारीकी एवं सौंदर्य बोध को सही रूप में समझना ही है, क्योंकि इसे स्तर पर भाषा सीखने से पहले नियमों एवं सिद्धांतों का अवलोकन आवश्यक है जो बारीकी एवं सौंदर्यता को दर्शाता है। प्रश्न 119, ज्ञान से संबंधित अन्य विषयों की समझ का विकास तथा उससे आनंद उठाने की क्षमता का विकास उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य है, सबसे कम महत्वपूर्ण उद्देश्य है, एकमात्र उद्देश्य है। यहाँ पे आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन ए, एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। ज्ञान से संबंधित सभी विषयों का समग्र विकास मनुष्य जिज्ञासु के साथ साथ उसका आनंद लेने एवं लाभान्वित होने के तरीके सिखाना चाहता है। प्रश्न 120, पढ़ने का अर्थ है वर्णमाला का ज्ञान, वाक्यों को पढ़ना, शब्दों को पढ़ना, पढ़कर समझना। तो सही आंसर क्या है? तो सही आंसर है ऑप्शन डी, पढ़कर समझना। कोई भी अध्ययन सामग्री तय का अध्ययन तभी उपयोगी है जब उसको पढ़कर समझकर उसका आवश्यकता अनुसार प्रयोग किया जाए। तो पढ़कर समझना सबसे सही आंसर है। तो ये थे हिंदी शिक्षण शास्त्र के कुछ प्रश्न। आगे भी वीडियो में हिंदी शिक्षण शास्त्र के प्रश्न मिलेंगे, इसलिए चैनल को लाल कलर का SUBSCRIBE बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद घंटी का चिन्ह दिखता है उसे ऑन कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है। लाइक जरूर कीजिए, कमेंट में अपने प्रश्न, अपने सुझाव लिखिए, शेयर कीजिए व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम में, और डिस्क्रिप्शन में जाके टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ से टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ लाइए, आगे भी वीडियो बनेंगे, मेहनत लगता है, समय लगता है। धन्यवाद।